ओम शांति। आपका प्रश्न है, लास्ट सो फास्ट सो फर्स्ट आने के लिए क्या पुरुषार्थ करें? कोई बच्चा स्कूल में लेट एडमिशन ले और उसे टॉप में आना है तो वे क्या करें? दादी जानकी एक साल लेट आई, पहले आई थी, पारिवारिक कारण से एक साल लेट हो गई। और जब आई तो देखा कि ये तो बहुत आगे चले गए, मैं तो बहुत पीछे रह गई। बाबा से कहा, बाबा मैं तो बहुत पीछे रह गई, क्या करूं? बाबा ने कहा, बच्ची मुरली छह बार पढ़ो। तो मैं इनके बराबर आ जाऊंगी? हाँ आ जाओगी। तो दादी जानकी ने अपने अनुभव में कहा कि मैं बारह बार पढ़ती थी। बारह बार मुरली पढ़ने के लिए ये नहीं कि मैंने यज्ञ के अंदर काम नहीं करना क्योंकि मुझे तो बारह बार मुरली पढ़नी है, वो सारे काम भी करने हैं और उसके बाद मुझे बारह बार मुरली पढ़नी है। पहले जो मुरली चले उसे लिखो और उसके बाद उसको बार बार पढ़ो। तो बेंच पर सोना, उठ करके पढ़ना, समय निकाल करके पढ़ना, काम भी करना और रेस्ट के टाइम पे पढ़ाई भी करना। क्योंकि पढ़ाई जो रह गई है उसका कवर करने के लिए समय तो देना ही होगा ना।
पहला तो परमात्म ज्ञान के एक एक कंसेप्ट को बहुत अच्छी तरह समझना, मन मना भव करना। ये मन मना भव अपने आप में बहुत बहुत बड़ा शब्द है। ये एक बहुत बड़ी सलाह है। जो बाबा ने श्रीमत दी है वो अपनी मन को बैठकर मनाना, बुद्धि को स्वीकार कराना, फिर बुद्धि के ऑर्डर को हर आत्मा तक अपने शरीर के एक एक अंग में धारण कर अनुभव कराना, खुद भी अनुभव करना और सबको अनुभव कराना। सारे ज्ञान को धारण एक सेकंड में किया जा सकता है। जरूरत है बुद्धि स्वीकार कर ले। आप इतना अच्छी तरह से समझाएं कि बुद्धि डिसीजन दे दे, निर्णय दे दे कि यही करना है, मुझे सिर्फ और सिर्फ बाप को सुनना है और किसी की बात को सुनना नहीं। इसका मतलब ये नहीं कि कोई कुछ कहे तो मैं उसको सुनूं नहीं, सुनो, परंतु यदि वो बाबा की श्रीमत के अनुसार है तो उसे स्वीकार कर लो, और बाबा की श्रीमत है कि नहीं इसे अपने जीवन में नहीं लाना है तो उसे मत लाओ। बड़ा सिंपल सा सीधी सी बात। बाबा के ज्ञान को समझकर अपने जीवन में अप्लाई करना, प्रयोग करना, जितना जितना अच्छी तरह जितना जल्दी करेंगे उतना फर्स्ट टॉप प्लेस ले सकते।
जैसे बाबा सबको सम दृष्टि से देखता है, किसी भी प्रकार की ड्रामा की एक्टिविटी पर हलचल में नहीं आता है, ड्रामा की एक्यूरेसी बुद्धि में रखता है। बाबा कोई ऐसा संकल्प भी नहीं कर सकता, करता कि जो किसी भी आत्मा को दुख पहुंचे। बाप समान बनना है बस। नियमित अटेंशन चाहिए, हर मिनट का अटेंशन चाहिए, हर सेकंड का अटेंशन चाहिए कि मैं जो सोच रहा हूं वो बाबा की श्रीमत पर है। एक इसी पर अटेंशन लगा दिया जाए तो हमारे बोल, हमारे कर्म, हमारी दृष्टि, हमारी वृत्ति स्थिर हो जाएगी। है सहज, बाकी करना आत्मा बनकर इस रथ से बाबा की श्रीमत पर इतना चल देना है कि पीछे कहीं मुड़कर ना देखें तो पास्ट और फर्स्ट आ सकते। रेस चालू है, जितना तेज दौड़ सकते हो, उड़ सकते हो, उड़ो। वो आपका अपना चॉइस है कि आपने कितना तेज जाना है, किस स्टेज को प्राप्त करना है। एकदम एक एक एक्शन जैसे बाबा का है, ब्रह्मा बाबा को फॉलो कर सकते हैं। ब्रह्मा बाबा की जीवन कहानी को पढ़े, ब्रह्मा बाबा ने कब कब क्या क्या किया।
इसके लिए मुरली को, एक ही मुरली को दो तीन बार जरूर पढ़े। पढ़े मीन्स बिटवीन द लाइन बाबा क्या कह रहा है वो, फिर उसको मनन चिंतन करें, बुद्धि में उसका मंथन करें, एक एक बात का मंथन करें, तो वो धीरे धीरे हमारे जीवन का हिस्सा बनते जाएंगे। एक एक संस्कार भी हम रोजाना अपने जीवन में श्रेष्ठ बाबा की श्रीमत पर बनाते जाएं, फास्ट हो सकता है। क्योंकि करने से ही मिलेगा। और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें, या आपका कोई प्रश्न है तो nine two one three one zero six nine eight six पर व्हाट्सएप करें। ओके, ओम शांति।